बिस्मिल्लार्वानुराहीम असलाम अलेकम आपके साथ का डॉलर का और यालका रेट है मुख्तली बैंकों के हिसाब से और आज का एक्सचेंज रेट रखाजी वो शेयर कर दूगा मैं सबसे पहले हम डॉलर रेकम तल्लक या 287-288 यानि कि 286 रॉपए से 288 रॉपए के है अगर रिया रेट के मतलग बात करें तो आपको मैं एक्सचेंज रेट पहले बता दूँ आज का भाई पाकिस्तानी रूपए के हिसाब से आज का रूपए 34 पैसे है एंड इडिया के बात करें तो 21 रूपए 90 पैसे बंगलादिशी टके की बात करें तो भाई 2895 यानि के करीब पहुंच चुका है बंगलादिशी टका वैसे एक इंट्रस्टिंग की बता दूँ आपको मैं मैं वैसे बैंकों के हिसाब सभी आपको बता दो मैं वैसे ओपन मार्केट की बात करें ना इस वक्त पाकिस्तान में साड़े जत्तर रूपए 50 पैसे से लेकर शतर रूप चाहरे ये साड़े पांस साड़े 6 00007 कारांट में और इंडिया का भाई टाई 63 लांग में इतना भी साज18 में अच्या ता यह बात की अच्छा बतारा था यह बात किसले बताहरा था कि hell एतना हाई हो चुक आ पाकिस्तान में खाहरी से भाथ आप इंडिया का रिट देख है एक रियाल की पीछे पाकिस्तानी रूपईया अच्छा बाराल जी मुख्तली बैंकों के हिसाब से अगर बात करें तो इनमें वेस्टर्न यूनियन की बात करेंगे इनका आज का रेट 75 रूपए 60 पैसे हाई रेट है इनका 10 17 और 23 रियाल इनकी फीज होती है अगर हम मनीग रूपए 42 पैसे 10 17 और 23 रियाल फीज है जी इनकी अगर आप इसे मुबाइल एप से बेजते हैं तो 10 रियाल काड़ लेते हैं स्टी सी पे बात करें तो इनका आज का रेट 75 रूपए 38 पैसे 10 17 और 23 रियाल इनकी फीज है अगर फॉरी बैंक यानिके बैंक जजीरा के हम बा 75 रूपए 45 पयसे 10 17 और 23 रियाल फीज के साथ अगर इन्जाद बैंक की बात करें तो 75 रूपए 49 और 25 वह इस अगर कुक पे की बात करें तो कुक्ऴे ऐसे में मजीद बढ़ेगा चाहे हमारा मुवाहिदा हो चुका है आई एम एफ के साथ लेकिन रियारेट बाई मजीद उपर जाएगा